हेलो दोस्तों, आज हम दोबारा एक छोटे से स्मॉल कैप स्टॉक से रिलेटेड बातें करने वाले हैं जिसका नाम है Snowman Logistics Ltd. 74 रुपीस पे शेयर चल रहा है, 84 को टच करके थोड़ा नीचे आया था, थोड़ा फिर भागा, 74 के आसपास काम करता हुआ नजर आ रहा है। शेयर कैसा है, किस तरीके से है, ठीक है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, सबसे पहले IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करेगा। चीज़ों को सीखने पे फोकस करिएगा। जब चीज़ों को सीखने में फोकस करेंगे तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट आज नहीं तो कल मिलेगा। और कैसे सीख सकते हैं, वीडियोस देखिए, वीडियोस जाके देखिए, एक एक वीडियो आपको पता चलेगी कि किस तरीके से हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, किस बेसिस पे बात कर रहे हैं और क्या है यहाँ पर रीज़न कि हमारे शेयर बताने के बाद तीन तीन छः छः आठ आठ दस दस महीने एक एक साल के अंदर अंदर अच्छा खासा परफॉर्म कर जाते हैं। ठीक है, बाकी सीखना है जिसको लगन है कि हाँ मुझे आगे काम करना है, अच्छे से काम करना है, लाइफ इसी में स्पेंड करनी है, तो आप हमारा course double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कांटेक्ट करके कोर्स को बाई कर सकते हैं, जहां पर basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये आंसर्स आपको मिलते हुए नजर आएंगे। जब आंसर्स मिलेंगे तो ऑब्वियस सी बात है उस पर आप बैक टेस्टिंग करके देखना, है ना, एक साल तक थोड़ा सा प्रैक्टिस करके देखना। जब आप एक साल प्रैक्टिस करके कोर्स करने के बाद समझ जाओगे तो आपको खुद ही समझ में आएगा। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, पूरा कोर्स करने के बाद पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये मेरा आपसे बात है। बाकी साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके आप साथ में काम भी कर सकते हैं। तो हम बात कर रहे हैं किससे रिलेटेड, Snowman Logistics Ltd की। कंपनी करती क्या है, ठीक है, आ, ये शेयर सब तब ज़्यादा चर्चा में आया था जब कोविड आया था। तो कोविड आया था तो यहाँ पर बात चल रही थी कि यहाँ से आ, रशिया की आ, वैक्सीन आएगी और उसमें आ, जो ट्रांसपोर्टेशन है, है ना, उसके लिए आ, ऐसे ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत है जहाँ पर ठंड हो, उसमें थोड़ा सा जो माहौल हो, जो गाड़ी हो वो ऐसे बर्फ से बनी हो जो कि यहाँ पर उसे डील कर सके एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे। तो स्नोमैन का नाम उस टाइम बहुत आया था, ठीक है, बट उस तरीके की वैक्सीन हमारे यहाँ पर नहीं यूज की जा की गई, तो स्नोमैन उस टाइम ठंडा होता हुआ नजर आया। बट आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा पिछले कुछ टाइम से, है ना, 2023 में ये शेयर ने अच्छा खासा परफॉर्म करके यहाँ पर दिखाया है, ठीक है। बीच में मैंने न्यूज़ भी सुनी थी, रूमर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो इसके वैलिडेट नहीं करता हूँ मैं, बट स्टिल शायद अडानी इसमें इंटरेस्टेड है, ये कुछ मेरे को न्यूज़ आई थी, ठीक है। तो बात करते हैं, उसे छोड़ देते हैं, न्यूज़ को छोड़ देते हैं, सब चीज़ को छोड़ते हैं, हम बात करते हैं कंपनी के बारे में। कंपनी के बारे में आप जाओगे तो आपको समझ में आएगा, engage in the business of temperature controlling logistic including but not limited to the storage, transportation by road and distribution of Products requiring a temperature control environment, है ना। तो ऐसे प्रोडक्ट्स जो कि यहाँ पर टेम्परेचर को पे के बेसिस पे काम करते हैं, टेम्परेचर को कंट्रोल करना है, ठंडा रखना है प्रोडक्ट्स को, उसमें एक कंपनी डील करती हुई नजर आती है। उस तरीके के ट्रांसपोर्टेशन में यहाँ पर डील करती हुई नजर आती है, है ना। और ये जो कंपनी है इसे एक्वायर किया गया है किसके थ्रू, गेटवे DISTRIPARKS के थ्रू। और गेटवे का खुद भी यहाँ पर शेयर है सौ रुपए के आसपास का, वो भी आप यहाँ पर जाके एक बार देख सकते हो। अबाउट अस इनके बारे में जानना है, इनकी सर्विस के रिलेटेड यहाँ पर जानना है तो इनकी वेबसाइट पर विजिट करिए, ठीक है। आपको यहाँ पर पूरा का पूरा समझ में आएगा कंपनी किस तरीके से यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है, है ना। इनका वेयर हाउस क्या है, किस तरीके से यहाँ पर कैटर करती हुई नजर आती है। ये जितने भी फ्रूट्स होते हैं, है ना, सी फूड्स होते हैं, उन्हें कहीं ना कहीं स्टोरेज करने के लिए जो टेम्परेचर कंट्रोलिंग का मामला होता है, है ना, वो सब कुछ यही पर्टिकुलर कंपनी करती हुई नजर आती है, उसमें लीडिंग है ये। पी की बात करें 79 का, इंडस्ट्री का पी 40 का है, तो कहीं ना कहीं अब ये शेयर महंगा हो गया है, ठीक है ना। इस चीज को आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें तो कुछ खास नहीं है, कोई प्लेजिंग नहीं है। डेट की बात करें इकसठ परसेंट के आसपास का डेट है। बुक वैल्यू और इंट्रिंसिक वैल्यू से काफी ऊपर चल रहा है, दस की फेस वैल्यू है। डिविडेंड थोड़ा बहुत कंपनी देती है, 84 हाई लगाया था, 74 पे यहाँ पर अभी ये शेयर चलता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर देखें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न तो कभी ये शेयर 2014-15 के आसपास सौ रुपए के आसपास यहाँ पर ट्रेड करता है, सौ, एक सौ बीस, और अभी एक सत्तर रुपए के आसपास है। और यहाँ पर चीजों को और थोड़ा गौर फरमाएंगे तो आपको समझ में आएगा <coughs> कि कंपनी की जो सेल्स है वो लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। पिछले तीन चार क्वार्टर से कंपनी सौ करोड़ से ज्यादा की सेल्स करती हुई नजर आ रही है, जो कि पॉजिटिव है। इसके अलावा नेट प्रॉफिट की बात करें, जो कंपनी घाटे में और ना के बराबर प्रॉफिट कर रही थी, वो यहाँ पर अच्छा खासा अभी प्रॉफिट करती हुई दिखाई दे रही है। मार्जिन कंपनी के अच्छे खासे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। ईयरली परफॉर्मेंस कंपनी का धीरे धीरे बढ़ रहा है, इकसठ करोड़ से पाँच सौ करोड़ पे आती हुई दिखाई दे रही है, चार सौ करोड़ तक। और प्रोजेक्टेड है कि इस साल ये पाँच सौ करोड़ का यहाँ पर आ, काम करे, तो बारह सौ करोड़ की कंपनी अगर पाँच सौ करोड़ का काम कर रही है तो कहीं ना कहीं उसे अच्छा माना जाता है। इस चीज को याद रखिएगा। कंपनी नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेट प्रॉफिट में चल रही है। अब रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स यहाँ पर है दो सौ पचपन करोड़ के आसपास के। और बोरोइंग की बात करें, कंपनी की यहाँ पर बोरोइंग भी है और इसी वजह से यहाँ पर कहीं ना कहीं कंपनी को ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ता है और वो थोड़ा बहुत इफेक्ट कंपनी के आता हुआ दिखाई देता है। वर्किंग प्रोग्रेस में आठ करोड़ रुपए, फोर्टी थ्री करोड़ का इन्वेस्टमेंट कंपनी का छोटा मोटा यहाँ पर कैश भी पड़ा हुआ है। ओके, पॉजिटिव कैश फ्लोज यहाँ पर दिखाई देते हैं। और यहाँ पर चीजों को आप देखना चाहो तो यहाँ पर देख सकते हो, promoters की होल्डिंग यहाँ पर लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर देखिए मार्च दो हज़ार तेईस में चालीस परसेंट ही एज it is, यहाँ से लेके यहाँ तक आप देखोगे तो फोर्टी वन करी, फोर्टी थ्री करी, forty four point two seven करी। और अभी मैं आपको कुछ डेटा और दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा कि promoters कौन है इनके गेटवे DISTRIPARKS, जिनके आप forty four point two seven percent की हिस्सेदारी है। ये दिसंबर तक का डेटा है और अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा मार्च में गेटवे DISTRIPARKS चार लाख पचास हजार शेयर खरीदे, फेब में 8 लाख शेयर खरीदे, है ना, दिसंबर में ही यहाँ पर लगभग 4 लाख शेयर खरीदे। तो लगातार क्या हो रही है यहाँ पर इनके थ्रू बाइंग होती हुई नजर आ रही है। तो ये क्या है, ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव चीज मुझे नजर आ रही है। प्रमोटर को ही अपनी कंपनी के बारे में पता है, जब प्रमोटर को अपनी कंपनी के बारे में पता है तो ऑब्वियस सी बात है शेयर उसी हिसाब से भागता हुआ भी नजर आता हुआ दिखाई दे सकता है। एफ I की बात करें, एफ I जो कि यहाँ पर 1% के आसपास थे वो भी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। डी I की बात करें, डी I की हिस्सेदारी बढ़ती हुई नजर आई है, पब्लिक की हिस्सेदारी लगातार कम होती हुई नजर आई है, है ना, 58 से 51 हो गई है। और यहाँ पर पब्लिक की हिस्सेदारी कम हो जाती है वो शेयर मोस्टली भागते हुए नजर आते हैं एज अ रिसर्च, ठीक है ना। कभी-कभी नहीं भी भागते तो इस चीज को याद रखिएगा, है ना, बिल्कुल कह रहा हूँ। तो इसके बेसिस पे आपको ऐसा नहीं करना कि चलो मैंने कह दिया तो ले लिया, ऐसा नहीं करना है। बाकी हम और बात करें तो यहाँ पर देखिए पब्लिक का इंटरेस्ट कम होता हुआ नजर आ रहा है। जो यहाँ पर 2020-21 में अगर बात करें तो 1.5 लाख लोग यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर में इंटरेस्टेड थे, अभी केवल 1 लाख, तो 50,000 शेयर होल्डर तो निकल चुके हैं। और जब यहाँ पर ये कम हो जाता है नंबर, कहीं ना कहीं फैसिनेटिंग होता है ये चीज। तो इस पर ध्यान रख सकते हैं कि बहुत सारे पॉजिटिव चीजें यहाँ पर दिखाई देती है। पी रेशो किस हिसाब से बढ़ा है वो भी यहाँ पर कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी दिखाई देता है। महंगा है बट याद रखिए पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, वो भी मैं आपको कह चुका हूँ। अब बात करेंगे चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहा है, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है और सीखने के लिए वीडियोस है, कोर्स है, साथ में काम करना है तो साथ में काम कर सकते हैं। स्नोमैन की बात करूं तो स्नोमैन हम यहाँ पर नीचे के लेवल से देते हुए आ रहे हैं 43, है ना, और अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पर बन भी चुके हैं। तो याद रखिए हमारे किसी न किसी क्लाइंट के पास ये हो सकता है, ठीक है। और दूसरी बात करें क्या स्नोमैन मैंने यहाँ पर दिया है तो उसे भी यहाँ पर देख सकते हैं। तो स्नोमैन मैंने बहुत टाइम पहले शायद दिया होगा, ठीक है, यहाँ पर इससे रिलेटेड वीडियो बनाई होगी। यहाँ पर देखिए 9 मंथ पहले भी मैंने यहाँ पर बताया स्नोमैन लॉजिस्टिक, है ना, 44 रुपीज़ का स्टॉक्स, और उधर से लगभग डबल हो भी चुका है, 44 पे इससे बताया था। और यहाँ पर आप देखोगे तो शेयर कहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है, शेयर यहाँ पर लगभग लगभग 84 तक यहाँ पर जर्नी तय करता हुआ नजर आया है, ठीक है ना। तो अब बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड। तो चार्ट यहाँ पर देख सकते हैं लगातार एक अच्छी खासी तेजी और यहाँ पर बार बार गिर रहा है, उठ रहा है, एक कंसोलिडेशन, और उसी तरीके से जिस तरीके से गिरा है उसी तरीके से बाउंस बैक भी किया है। एक अच्छे शेयर की पहचान होती है। पहली बात, प्रमोटर्स लगातार बाइंग कर रहे हैं। दूसरी बात, यहाँ पर आप देखोगे 2020 का एक बड़ा, है ना, 2020 और 2018 का यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया है, तो ये पॉजिटिव है। और ब्रेकआउट को यहाँ पर क्या कर रहा है, 2-3 दिन से यहाँ पर बेशक से मार्केट भाग रही है बट ये नहीं भागा, बट ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से अगर ये गिरता है तो चीजें नीचे आती हुई दिखाई दे सकती है, बट अगर ये इसी को तोड़ के 75 के ऊपर जाता है तो सबसे पहले 83 और 83 को क्रॉस करके ये पर्टिकुलर जो स्टॉक्स है, है ना, सीधे के सीधे यहाँ पर 94 तक जाता हुआ दिखाई देगा। और 94 के बाद जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि 134 का हाई बनाया था, ठीक है ना, तो 115 और 134 तक जा सकता है, जो कि अगर बात करें तो लगभग लगभग डबल ही नजर आता है।
बट याद रखिए बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। आ, हम अभी हो सकता है कि मेरे पास अभी नहीं है बट मैं यहाँ पर खरीद भी सकता हूँ, जब खरीदूंगा तो शायद मैं बहुत जल्दी निकल भी जाऊँ, तो वो सब चीज़ें आपको यहाँ पर देखनी होगी। तो मेरे कहने पर, किसी और के कहने पर बाइंग सेलिंग की जरूरत नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके ही चीज़ों को यहाँ पर ध्यान से देखना है। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, नंबर को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और कोर्स को बाई कर सकते हो। Thank you so much, God bless.